हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका हमारे चैनल गार्डनिंग अडायर वेदा में तो दोस्तों आज हम आए हैं हमारी पंकज नर्सरी में मैं पंकज पंडित आज आपको बताऊंगा कि चीकू का पोधा कैसे लगाते हैं लोग लगा तो लेते हैं चिकू के पोधे को लेकिन उनको असल में ये नहीं पता होता कि उस पोधे को लगाने के लिए क्या-क्या जुरूरी चीज़ें हमको चाहिए स्टार्टिंग में ही वो इतनी जादा उसके अंदर खाद या फिर जो भी नेम खली वगएरा या बोन वील वगएरा डाल देते हैं उसकी असल में स्टार्टिंग में जुर्त नहीं होती तो किरपया इस वीडियो को अंत तक आप जरूर देखे ताकि आपको चिकू का पोधा कैसे लगाएं उसकी फुल फ्लेश वीडियो आपके दिमाग में सेट हो जाए कि वो पोधा हमें ऐसे ही लगाना है मैं गारंटी देता हूँ कि आप अगर मेरी विधी से उस पोधे को लगाएंगे तो वो पोधा आपका चलता रहेगा और फ्रूटिंग भी बहुत ज़्यादा देगा सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि हमें क्या-क्या चाहिए होगा सबसे पहले चढ़े हम एक गमला मैं यहाँ पे 18 इंची गमला ले रहा आप यहाँ पे इससे बड़ा भी गमला ले सकते हैं यह हम चैकु का पेड़ काफी सुनदर पेड है चैकु का काफी प्राइनची जिसमें निकली हुई है और थोड़ी सी चाहिए हमें नीम खली थोड़ी सी चाहिएगी इसमें हमें खाद ये खाद हमारी खुद की त्यार की हुई है ये वर्मी कमपोस्ट है और थोड़ी सी चाहिए हमें मिट्टी मिट्टी आप कोई भी ले सकते हैं जो आपके नस्दीक में मिलती हो अगर बालू रेत मिल जाए बढ़िया है दो मट मिट्टी भी चलेगी हाँ चिकनी मिट्टी ना हो इसका ध्यान रखे सबसे पहले हम करेंगे हमारे गमले में निचे छेक क्योंकि इसका सुराक अभी निचे बंद है तो इसके अंदर हम अभी छेक करेंगे ये हो चुका है इसके अंदर सुराक तो सुराक इतना कम से कम होना चाहिए अभी सुराक को हम ढगेंगे किसी पत्थर के साथ ये बात ध्यान रखें कि पत्थर बहुत जुरूर ये हमने इसके उपर रख दिया एक तूटा हुआ गमले की छोटे से पत्थर का टुकडा अब ये हमारे पास लगबग 18 इंच का गमला है तो इसके अंदर हम कम से कम एक किलो के करीब खाद डालेंगे खाद एक किलो होनी बहुत जुरूरी है तो यहां से खाद लेके और इसके अंदर हम यहां पे मिक्सर करेंगे पहले इसको अच्छे से ये हमने खाड डाली इसके अंदर खाड बहुत जरूरी होती है किसी भी पोधे के लिए ये खाड डाली ये लगबग एक किलो खाड हम इसमें डाल चुके हैं और अब हम यहां से नीमखली को हम लेते हैं नीमखली थोड़ी सी चीए 100 गराम नीमखली बहुत है अब हम इस सारे मिक्चर को अच्छे से मिलाएंगे बिलकुल अच्छे से मिलना चहिए ये मिक्चर इस बात का धिहान रखें क्योंकि जो यह खाड और जो हमने इसमें नीमखली डाली है वो सारी की सारी बिलकुल समान मातरा में भाग में होगी तो इसकी चिकु की जड़ा को फैलने के लिए परियुक्त जगा मिलेगी और अच्छे से ये फैलेंगी क्योंकि हर तरफ से खुराक मिलेगी चिकु के पोधे को और कई लोग बोन मील पे ज़्यादा विश्वास रखते हैं बोन मील मेरी आप से रिक्वेस्ट है कभी भी आप बोन मील को पहले न डाले क्योंकि बोन मील की फ्रूटिंग के बाद ही जुरूरत पड़ती है अभी है पोधा फ्रूटिंग पे नहीं है तो इसको आप डालें अच्छे से खाद और निमखली के साथ और इसको मिलाने की मिट्टी की प्रोसेस है ये हभी हम आपको दिखाएंगे दोनों हथेली के बीच में रखके और इस मिट्टी को ऐसे ऐसे करके आप मिलाएं ताकि इससे मिट्टी का जो भुरुबरापन है वो बना रहेगा और जो छोटी-छोटी कंकर है जो पत्थर है मिट्टी के वो सब के सब इसके अंदर असानी से डिजोल हो जाएंगे आप इसको असानी से एक बार ये हमने सारी की सारी मिट्टी को हमने असानी से मिला दिया जिसके अंदर नीम खली और खाद हमने मिला ली अब हम इस मिट्टी को इस गमले में भरना शुरू करते हैं यहाँ से इसको थोड़ा सा नजदीक लेके आते हैं आब इसको इसके अंदर भरना शुरू करते हैं इसको भरते रही है और थोड़ी सी निमखली लीजिए और हलकी हलकी याँ पर ऐसे डालते रही है ज्यादा निम्खिली यूज नहीं करनी बिलकुल थोड़ी थोड़ी ही हमें डालनी है को खाद हम बहुत ज़दा मिला चुके हैं अब हम चीकू का पोधा लेंगे यहां से और इस चीकू के पोधे की थैली को हम कट करेंगे इस थैली को बिलकुल असानी से कट करना है अगर कटी में आपका पोधा है तो आप चक्कू की मदद ले सकते हैं नहीं तो जो थैली होती है यह ब्लेक कलर की यह असानी से हाथ से ही कट जाती है तो अब इस पोधे को हम इस गमले के अंदर शिफ्ट कर देते हैं असानी से ये सारा काम हमारा फिनिशिंग पे है और अब इसको मेट्टी से हमने सारा ढग दिया और अब इसको हमने उपर तक भर देना है इसको ध्यान रखें कि इसको हमने जादा उपर तक नहीं बरना नहीं तो पानी इसमें नहीं रुक पाएगा लगबग एक इंच के करीब आपको इस गमले से मिट्टी का जो जगा है वो खाली रखनी है और अब हमारा गमला अच्छे से लग चुका है अब हमें क्या करना है एक मुठी खाद और लेनी है इस एक मुठी खाद को हमने इसके बिलकुल उपर उपर हमने ऐसे डाल देना है ऐसे डालने के बाद इसको बस ऐसे मिला के और छोड़ दीजिए अब समय है इसके अंदर पानी देने का अब हम पानी दे के और आपको दिखा देते हैं बस अब इसमें ऐसे पानी देना है तो दोस्तो पानी देने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये हमारे पास एक चीकू का बड़ा पेड है तो इसके अंदर हमने आज तक कोई भी फर्टिलाइजर का यूज नहीं किया है ये हमारे यहां जमीन में लगा हुआ है और बोन मील का प्रियोग भी आपको नहीं करना है गमले में तो खास कर लेकिन उसको आप बाद में कर सकते हैं दो से तीन साल के बाद जब आपका पोधा अच्छे से जड़ें फिला दे आपके गमले में तो एक बात और इसका विशेश ध्यान रखे चीकू का पोधा ही एक ऐसा है पोधा जब भी हमें इसका फ्रूड तोड़ना है तो कभी भी कटर या कैंची कभी भी किसी लोहे से बनी चीज का इस्तमाल ना करें क्योंकि वो इस्तमाल करने से पोधा आगले साल कम फ्रूटिंग पे हो जाता है तो आप इस बात का विशेश ध्यान रखें और गमले में पोधा कैसे लगता है इसकी विदी हमने आपको पूरी बताई है अगर आपको विडियो अच्छी लगे तो इसे शेर जरूर करना और हमारे चैनल गार्णिंग एंड आईरुवेदा को भी सस्क्राइब जरूर कर दें थैंक यू